Hello guys, Aapka hamare YouTube channel Technical Sweta में swagat hai. Guys, aaj ke is video में हम आपको phone pe account को delete करना सिखाएंगे। Guys, agar aap janna chahte hain ki phone pe account kaise delete kare to aaj का ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। Guys, agar aap phone pe account को permanently delete करना चाहते हैं तो इस video को एंड तक ज़रूर देखें। तो Guys, phone pe account को permanently delete करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है ना, आपके फ़ोन में जो phone pe का एप्लीकेशन है उसे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर हम phone pe का एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। तो phone pe का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर जो राइट साइड में सबसे ऊपर क्वेश्चन मार्क का एक निशान है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन मार्क के निशान में क्लिक कर लेते हैं। क्वेश्चन मार्क के निशान में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपका बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पर है ट्रांजैक्शंस रिलेटेड, उसके बाद है गेटिंग स्टार्टेड, अदर टॉपिक्स। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो Guys, यहाँ पर जो एक ऑप्शन दिया हुआ है प्रोफाइल का, तो आपको यहाँ पर सिंपली प्रोफाइल के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर हम प्रोफाइल के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं। प्रोफाइल के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पर है my PhonePe profile, payment methods, payment settings, settings and preference, उसके बाद है सिक्योरिटी। तो यहाँ पर आपको my phone pe profile में क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर हम my phone pe profile में क्लिक कर लेते हैं। My phone pe profile में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पर है personal details, my saved address, उसके बाद है केवाईसी, उसके बाद है my phone pe account details. तो यहाँ पर आपको my phone pe account details में क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर हम my phone pe account details में क्लिक कर लेते हैं। My phone pe account details में क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शंस खुल के आएंगे। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है चेंजिंग और deleting details in my PhonePe account, यानी अगर आप आपके phone pe के अकाउंट में अपना जो डिटेल्स है उससे बदलना चाहते हैं या फिर डिलीट करना चाहते हैं तो आपको पहला ऑप्शन में क्लिक कर देना है। उसके बाद है temporarily deactivating my PhonePe account, यानी कि आप अपने phone pe account को कुछ समय के लिए डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको temporary deactivating my PhonePe account में क्लिक कर लेना है।
उसके बाद थर्ड नंबर में है permanently deleting my PhonePe account, यानी अगर आप अपने phone pe account को परमानेंट के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर permanently deleting my PhonePe account में क्लिक कर लेना है। उसके बाद लास्ट ऑप्शन में है ब्लॉकिंग या अनब्लॉकिंग माय अकाउंट, यानी कि आप अगर phone pe account को ब्लॉक या फिर अनब्लॉक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ब्लॉकिंग या अनब्लॉकिंग माय अकाउंट में क्लिक कर लेना है। तो मैंने आपको पहले ही कहा था कि इस video में हम आपको permanently phone pe account को डिलीट करना सिखाएंगे, तो इसलिए यहाँ पर आपको ऑप्शन नंबर जो थ्री में है permanently deleting my PhonePe account, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर हम permanently deleting my PhonePe account में क्लिक कर लेते हैं। तो permanently deleting my PhonePe account में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। यानी यहाँ पर आपको पूछ रहे हैं कि आप phone pe account को किस रीजन से यहाँ पर डिलीट करना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पर लिखा है if you wish to delete your PhonePe account please select one of the below reasons for more information. यानी यहाँ पर जो चार ऑप्शंस दिया हुआ है, चार रीजंस दिया हुआ है, इन चार रीजंस में से आपको एक रीजन जो है वह आपको सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पर पहला रीजन है I want to change my PhonePe mobile number, यानी आपका रीजन है कि आपका जो phone pe में मोबाइल नंबर है उससे आप चेंज करना चाहते हैं, इसलिए आप ये जो अकाउंट है phone pe का अकाउंट है इससे आप डिलीट करना चाहते हैं। दूसरा है I am surrendering my SIM card. ठीक है, तीसरा नंबर में है I have another PhonePe account, और चौथा में है I am not happy with PhonePe. ठीक है, तो यहाँ पर जो चार रीजन्स दिया हुआ है तो इन चार रीजन्स में से आपको एक रीजन जो है सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है I have another PhonePe account. अगर आपका दूसरा phone pe account है तो यहाँ पर I have another PhonePe account यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हम सिलेक्ट करते हैं I have another PhonePe account. ठीक है, आपका जो भी रीजन है आपको यहाँ पर अपना रीजन सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हम सिलेक्ट करते हैं I have another PhonePe account. ठीक है, तो यहाँ पर हम इसे सिलेक्ट कर लेते हैं। इसे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन दिया हुआ है कि अगर आपने मतलब आपका कुछ रिफंड पेंडिंग है या फिर रिसीव नहीं किए हैं तो आपको वो सारे रिफंड्स जो है उससे रिसीव कर लेना है। उसके बाद है अगर आपके phone pe वॉलेट में कुछ बैलेंस है तो उस बैलेंस को आपको निकाल लेना है, नहीं तो अगर आप phone pe account को ऐसे ही डिलीट कर देते हैं तो बाद में आपको phone pe वॉलेट में जितना भी बैलेंस है वो आपको नहीं मिलेगा। और भी यहाँ पर बहुत सारे टर्म एंड कंडीशंस दिया हुआ है, तो इससे आप एक एक करके पढ़ सकते हैं और पढ़ने के बाद इसे आप ठीक से समझ लीजिए। और अगर आपको यहाँ पर इंग्लिश समझ में नहीं आती है तो यहाँ पर आपको भाषा चेंज करने का भी ऊपर में ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप इसे हिंदी में करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो इंग्लिश का ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको हिंदी चूज कर लेनी है।
हिंदी चूज करते ही ये सारा ऑप्शन जो है हिंदी लैंग्वेज में बदल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप उसे हिंदी लैंग्वेज में पढ़ सकते हैं और इसे आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पर जो सारा टर्म्स एंड कंडीशंस है उसे पढ़ लेना है और पढ़ने के बाद जब आप इसे ठीक से समझ जाइएगा तो नीचे आपका दिया हुआ है डीएक्टिवेट phone pe account, ठीक है। तो अगर आप phone pe account को permanently delete करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको डीएक्टिवेट phone pe account में क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर डीएक्टिवेट phone pe account में क्लिक कर लेते हैं तो आपका जो phone pe का अकाउंट है वह 24 घंटे के अंदर आपका phone pe account यहाँ से डिलीट हो जाता है। तो Guys इस तरह से आप अपने phone pe account को permanently delete कर सकते हैं। तो Guys I hope ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोज पाने के लिए इस video को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।